आपको जो भी लिंक्स हैं या जो कि भी जो भी टॉपिक्स वगैरह है वो मैं आपको अभी शेयर कर दूंगा, तो धीरे धीरे चीज़ें स्मूथली आ जाएंगी। अचानक से सारी चीज़ें नहीं होंगी, but it will take some times, ठीक है। थोड़ा सा आपका कोऑपरेशन, थोड़ा धैर्य रखना होगा, पेशेंस रखना होगा। और I hope कि अभी सारे लोग आ चुके होंगे। छः लोग आ चुके हैं अभी, पलक नहीं आई है और और कौन नहीं आया है, गौरव आ गए, आशु आ गए, वंशिका, गोविंद, अच्छा ओके, पलक आ चुकी हैं, ठीक है। चलो देखते हैं जो नहीं है फिर उसको हम देखेंगे। तो अभी हम Modern History शुरू करने वाले हैं और एक Modern History के इंट्रोडक्शंस को अभी हम देखने वाले हैं। अभी तक देखिए Modern History की यदि history की यदि हम बात करें तो history को हमने तीन पार्ट में डिवाइड करके पढ़ा था अभी तक। That is ancient, ancient मतलब प्राचीन होगा। ये हमारा जो है इंडस स्टोन एज से हम इसको शुरू करते हैं और स्टोन एज से शुरू करके हम मोटे तौर पर 700 एडी तक लेकर जाते हैं। ये वो टाइम होता है जब मोहम्मद बिन कासिम भारत में इस्लाम को लेकर आता है। तो ये हमारा प्राचीन भारत है या एंशिएंट history है। अभी हम जो है सेकंड वाले पार्ट की बात करें तो this is called medieval age. ये हम केवल अंडरस्टैंडिंग के लिए रखते हैं, 700 से 1700 तक रखते हैं और 1700 से ही हम मोटे तौर पर देखते हैं there is a starting of the Modern History, आधुनिक भारत की शुरुआत हम मानते हैं। अब देखिए एग्जैक्टली जो घटना है ये तो 1700 है। हम देखिए कितने दिन से शुरू करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन एग्जैक्टली आज हम 26 जनवरी को आप शुरू कर पा रहे हैं, बराबर है। तो 26 जनवरी से हम शुरू कर पा रहे हैं। यहाँ पर एग्जैक्टली यदि मोटे तौर पर देखें कि वैसे ही है, जैसे देखो इसको इसको समझना है, इसको समझने के लिए हमें पीछे जाना होगा। देखिए मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, आज है 26 जनवरी 2022। आज क्या हुआ था, हमारा रिपब्लिक लागू हुआ था। रिपब्लिक लागू होने का मतलब है कि आज से एप्लीकेबल हो चुका था। लेकिन क्या ये हमारा जो गणतंत्र है वो बनकर तैयार हो चुका था पहले? यस, ये हमारा 49 में ही बन चुका था। 26 जनवरी, 26 नवंबर नाइन, सॉरी 1949 को ही आपका बनकर चल, तैयार हो चुका था। लेकिन एग्जैक्टली हमने इसका वेट किया, और वेट कब तक किया, हमने वेट किया 26 जनवरी 1950 तक, क्योंकि ये हमारे लिए it was a kind of independence day. जी हाँ, आपने सही सुना, मैं ये, ये आपका पहला स्वतंत्रता दिवस था। 26 जनवरी को पहले हम फ्रीडम डे मनाए जाते थे, ठीक है, इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करते थे, और इस डेट की वजह से ही हम जो है, हमने हमारा जो काम 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हो चुका था या कंप्लीट हो चुका था, लेकिन फिर भी हमने वेट किया इस पर्टिकुलर डेट का। तो वैसे ही यहां पर भी मिडाइवल एज 1700 में खत्म हो जाएगा, या मोटे तौर पर हम इसको कहेंगे, लेकिन एग्जैक्टली जो डेट शुरू होगी Modern History में वो है 1707।
तो देखिए एग्जैक्टली 1700 तो हो गया लगभग लगभग, लेकिन एग्जैक्टली वो घटना होगी 1707 और 1707 में क्या होगा वो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए मैंने दो चीज़ें आपको समझाने की कोशिश की, आज का करंट अफेयर्स और जो आपका करंट अफेयर्स जुड़ा हुआ है polity से, और polity में आप देखते हैं भारत का संविधान बना कब, जिसे कॉन्स्टिट्यूशंस डे कहते हैं। भाई ये याद रखिएगा, ये नोट डाउन कर लेना आप। देखो एक चीज़ और है, आप लोग डेली का एक डायरी नोट, डायरी का मेंटेन भी करें, ये इसके लिए बेहतर है क्योंकि हम जो डेली डिस्कस करेंगे, मैं आपको एक डेली का डेली करंट का इवेंट आपको बता दूँगा। जैसे आज 26 तारीख है तो आज एक बहुत ही खास दिन है, तो इससे जुड़े हुए तथ्य मैंने आपको बता दिए और फैक्ट्स बता दिए जो आपके प्रीलिम्स में काम आएँगे और आपकी प्रिपरेशंस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। अब 26 नवंबर इसे कहा जाता है कॉन्स्टिट्यूशंस डे, ये ये नोट कर लेना। और 26 जनवरी जिसे कहा जाता है हमारा गणतंत्र दिवस, जिसे हम रिपब्लिक डे कहते हैं। लेकिन ये फ्रीडम डे या कह सकते हैं हमारा इंडिपेंडेंस डे के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता था और ये पहला इंडिपेंडेंस डे बनाया गया था 1930 में, 1930 में बनाया गया था और वो था 26 जनवरी 1930। करेक्ट है। तो देखो तीन चीजें मैंने आपको बता दी हैं, है ना। ये हमारा पहला इंडिपेंडेंस डे मतलब आज़ादी के पहले का, ये हमारा रिपब्लिक डे और ये हमारा हो गया है, ये हमारा हो गया है कॉन्स्टिट्यूशंस डे। तो ये तीन चीजें मैंने आपको अभी अभी बता दी। और अब हम शुरू करते हैं 1700, जहाँ से हमारा Modern History शुरू होता है। लेकिन एग्जैक्टली ये डेट कब है? 1707। क्या होता है उस दिन? सेवनटीन सेवन, 1707 में that is the death of Aurangzeb. Aurangzeb की मृत्यु हो जाती है। अब ये औरंगजेब कौन थे, इसको थोड़ा सा समझेंगे, अभी मैं आपको बताता हूँ। तो फिलहाल की यहाँ की तक की कहानी आपको क्लियर हो चुकी होगी। मैं अभी सभी के आपके मैसेज बॉक्स नहीं देख पा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन फिर भी यदि आपको कोई क्वेश्चन है तो आप बीच में इंटरप्ट करके आप मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। Sir I have a question like this, ठीक है, और फिर अपना क्वेश्चंस बोलिएगा तो थोड़ा सा कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा। थोड़ा सा अभी ये नया अनुभव है आप लोगों के लिए, लेकिन ये मेरे लिए नया नहीं है, तो मैं इस चीज़ों को बोलता रहता हूँ, बात करता रहता हूँ, तो आप थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, सारी चीज़ें वन टू वन आएंगी। अभी देखिए, अभी हम बात करने वाले हैं 1707 में, और 1707 में मैंने आपको बताया डेथ ऑफ औरंगजेब। औरंगजेब की डेथ हो जाती है और ये, ये मुगल शासक हुआ करते थे। He was the basically Mughal emperor, और ये मुगल शासक थे, और ये मुगल शासक में खास मुगल शासक थे। मतलब हम कह सकते हैं कि इनकी डेथ हो जाने के बाद ही नाकाराओं का दौर शुरू हो जाएगा। नाकारा जिनको हम राहुल गांधी भी कह सकते हैं, I hope मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। तो नाकारा का मतलब है कि अब ये मुगल डायनेस्टीज धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा, और ये मुगल डायनेस्टी खत्म होगी अट्ठारह सौ सत्तावन में।
ऑलराइट, तो 1707 से अठारह सौ सत्तावन का वो दौर होगा जिसमें मुगल डायनेस्टीज में नाकारा आएँगे और ये नाकारा की संख्या अभी हम डिस्कस करेंगे या देखेंगे क्या होगा। तो थोड़ा मैप से आप देख लीजिए, ये मुगल एम्पायर बना कब था? ये मुगल एम्पायर तब बना था जब यहाँ पर फरगना, ये वाला जो एरिया है इसको आप मोटे तौर पर देखिए फरगना वाला एरिया है, और फरगना से, फरगना से ही लगा हुआ है समरकंद, और इस जगह से एक व्यक्ति आया जिस व्यक्ति का नाम था बाबर, और बाबर इंडिया में एंट्री करता है 1526 में, और यहाँ पर एक बैटल करता है 1526 में और फाउंडेशंस रखता है मुगल डायनेस्टीज की, और एक डायनेस्टीज की फाउंडेशन रखी जा रही है और दिल्ली सल्तनत जैसी सल्तनत की का एंड हो रहा है। I hope तो मोटे तौर पर आपको समझ में आ चुका होगा कि भाई 1526 में क्या हुआ। 1526 में बैटल ऑफ पानीपत हुआ, दिल्ली सल्तनत यहाँ खत्म हो रही है और दिल्ली सल्तनत की जगह मुगल डायनेस्टीज की शुरुआत हो रही है। और ये मुगल एम्पायर धीरे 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 भारत के या इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऑलमोस्ट पूरे पार्ट पर कैप्चर हो जाता है। ये है दिल्ली सल्तनत का वो एरिया जिसे मैं अभी ड्रॉ करके आपको बता रहा हूँ। तो यदि आप थोड़ा बहुत पीछे का history समझते हैं तो मैंने आपको बताया, ठीक है, कि जैसे मैंने बोला कि भाई मुगल एम्पायर्स ने डायनेस्टीज को यूनाइटेड करने की कोशिश की, मतलब जो वंश हैं, जो आपके स्टेट्स हैं, उनको मर्ज करने की कोशिश की। अब ये मुगल डायनेस्टीज यहाँ पर 1707 के बाद डाउनफॉल की ओर जाएगी। डाउनफॉल का मतलब है पतन की ओर जाएगी। अब पतन के होने के पीछे एक ही कारण है, नाकाराओं का योगदान। नाकारा वैसे योगदान तो नहीं करते हैं, ठीक है, मेरी बात समझ में आ चुकी होगी आपको, ठीक है। तो ये पतन की ओर जाएगा और ये मैप उसी समय का है। तो जब एक चीज पतन की ओर जाएगी, एक चीज पतन की ओर का मतलब है that means एक एम्पायर पतन की ओर जाएगा, तो इस पतन को भरने की कोशिश करेगा या इस वैक्यूम को भरने की कोशिश करेगा, और ये वैक्यूम को भरने की कोशिश करने वाला है मराठा किंगडम। नाम तो सुना ही होगा, I hope you are getting my points. और मराठा किंगडम्स जो ग्रीन कलर में आपको दिखाई दे रहा है वो कहीं ना कहीं इस मुगल एम्पायर को, ये, ये मुगल एम्पायर जो खत्म हो रहा है उसको भरने की कोशिश करेगा। इसको मैं एक और एग्जांपल से समझाता हूं। आप लोग बस में ट्रेवल करते हैं, ठीक है, बिल्कुल किया होगा आपने। और बस में जब आप ट्रेवल करते हैं और आप, आप बस में जैसे ही एंट्री करते हैं तो आप एंट्री करने के बाद कहाँ पर जाते हैं, कहाँ पर जाते हैं? जहाँ खाली जगह होती वहाँ पर बस में बैठने की कोशिश करते हैं। क्या किसी के सर पर बैठते हैं? मेरे ख्याल से तो कोई सर पर नहीं बैठता होगा, ठीक है। तो बस में आप जगह ढूँढने की कोशिश करते हैं, उसी जगह पर बैठते हैं जहाँ पर खाली जगह हो, और खाली जगह होगी मतलब यहाँ पर मराठा किंगडम क्या करने वाला है, खाली जगह ढूंढ रहा है, और खाली जगह किसकी हो रही है, मुगलों की हो रही है। तो धीरे धीरे ये खत्म हो रहे हैं और धीरे धीरे मराठा एम्पायर्स को कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तक की कहानी क्लियर होगी। और मराठा किंगडम्स धीरे धीरे, अब ये देखिए इस मैप को देखिए, ये है इंडिया 1707 का, लगभग लगभग हम मोटे तौर पर समझ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इस मैप के इस राइट हैंड साइड्स की तरफ आते हैं, ठीक है, ये राइट हैंड साइड्स का जो मैप है वहां पर हम देखते हैं। अब ये मुगल एम्पायर अपने पीक पर हुआ करता था लगभग लगभग, लेकिन 1707 में आते आते तक ये मुगल एम्पायर देखिए कहां पहुंच गया है। ये मोटे तौर पर हम कह सकते हैं कि मराठा किंगडम धीरे धीरे राइज हो रहा है। ये है वो टाइम 1760 का। तो देखिए 1707 में ये स्थिति थी और 1760 में ये स्थिति है मुगलों की। अब आप देख लीजिए, अनुमान लगा लीजिए कि जो बस में व्यक्ति आने वाला है मतलब मराठा, वो धीरे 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 क्या कर लिया है, उसने अपना एरिया का एक्सपेंशन कर लिया है। और मराठा किंगडम क्या है, यहाँ पर अपना एम्पायर बढ़ा रहा है, जिसको मैंने इस तरीके से समझाया। और एक एम्पायर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, एक एम्पायर घट रहा है, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर एक geography का लॉ भी लागू होता है। अब मैं थोड़ी अपनी मर्यादा को तोड़ रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं history से अब geography का एक तथ्य भी आपको समझाने वाला हूँ। जैसा कि आ, मुझे एक फीडबैक फॉर्म मिला है जिसमें गूगल फॉर्म मैंने आपको बोला था, उसमें कुछ फैक्ट्स हैं, ठीक है, तथ्य हैं, उनको भी मैं धीरे धीरे समझाना शुरू कर देता हूँ। तो अब मेरी मर्यादा जो है वो बाकी सब्जेक्ट्स की ओर भी जा रही है और यहाँ पर मैं एक चीज़ और समझाने के लिए उपयोग करूँगा, ठीक है, बाकायदा। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ये चीज़ हमेशा याद रखना, ये geography से रिलेटेड है। हमेशा जो फ्लो है विंड्स का, विंड्स मतलब पवने, पवनों का फ्लो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलता है। ये हमेशा याद रखिएगा, एक चीज पहली बात, करेक्ट है। और इस चीज को याद रख लोगे तो आपको geography के बहुत से फंडे समझ में आ जाएंगे और यहीं से मैं आपको ये वाली चीज भी समझाने वाला हूं। अब आप बोलेंगे सर क्या है, देखिए क्या होता है, हाई प्रेशर्स का मतलब है कि कोई भी चीज है, है ना। जैसे आप देखिए मोटे तौर पर क्या होता है कि मैंने आपको अभी बस का एग्जाम्पल बताया, आप लोग बस में चढ़ते हैं और बस में चढ़ते हैं जहां जहां भी चढ़ते हैं, ठीक है, मतलब जहां से भी आपने किसी स्टॉप पे, आपने किसी स्टॉप पर आप खड़े हैं और वहां पर आप बस में चढ़े, और अब बस में चढ़ने के बाद आप क्या देखते हैं, खाली सीट देखते हैं, और वो खाली सीट ही है आपका लो प्रेशर्स। इसका मतलब आपका रुख कहाँ की ओर होगा, हमेशा खाली सीट की ओर होगा। वैसे ही विंड्स का रुख हमेशा होता है, विंड्स मतलब पवनों का रुख होता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर।
करेक्ट है। तो ये विंड्स की डायरेक्शन हाई प्रेशर से लो प्रेशर की होती है, ये प्रकृति का नियम है और ये तब तक चलेंगी जब तक कि वो बैलेंस नहीं हो जाती। समझ में आया? तो वैसे ही यहाँ पर भी वही है, मराठा किंगडम एक हाई प्रेशर की तरह क्रिएट हो रहा है और ये हाई प्रेशर किसको भरने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, जहाँ पर लो प्रेशर बना है और लो प्रेशर बन रहा है दिल्ली में, और दिल्ली में उस समय कौन थे? मुगल एम्पायर। तो आपको मेरी बात समझ में आई? यहाँ पर एक geography का तथ्य भी मैंने आपको समझाया, फैक्ट्स या फैक्ट्स नहीं एक्चुअली ये लॉजिक्स है, ठीक है, और ये लॉजिक्स आपको आगे काम आएगा, आगे आप उसको बेहतर तरीके से समझ पाएँगे। The high pressure is moving towards the basically low pressure, ठीक है, मराठा किंगडम्स यहाँ पर एक राइज की तरफ चल रहा है और एक एम्पायर यहाँ डूब रहा है, खत्म हो रहा है, और वो है मुगल एम्पायर। आई होप यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर समझ में आ चुकी होगी। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अब देखो एक चीज और देखना है यहाँ पर कि ना केवल मराठा किंगडम्स यहाँ पर अपना एक्सपेंशन कर रहा है, बल्कि यहाँ पर कुछ स्टेट भी निकल कर आ रहे हैं। जैसे यहाँ आपको दिखाई दे रहा है हैदराबाद, ये हैदराबाद फ्री स्टेट है। फ्री स्टेट का मतलब है स्वतंत्र प्रोविंस या स्वतंत्र आपका एरिया। मुगल एम्पायर से ही टूटकर कई एम्पायर निकलेंगे, उसमें से एक है ये हैदराबाद। कैसे कहते हैं? कद्दू कटेगा, बहुत सारे भागों में बटेगा। तो यहाँ पर बहुत सारे भाग में एक भाग आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, that is called the, the Hyderabad state या मोटे तौर पर ये। तो यहाँ पर ना केवल मराठा एम्पायर अपने पीक पर भी है और दूसरा यहाँ पर कुछ छोटे-छोटे स्टेट्स भी हो रहे हैं। लेकिन आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा, अब ये बताइए कि मुगलों के पतन के बाद, दैट मीन्स मुगल जब खत्म हो जाएँगे, जैसा मैंने आपको बताया मुगल कब खत्म होंगे, अठारह सौ सत्तावन, और मुगलों पर खत्म हो जाएँगे तो अठारह सौ सत्तावन के बाद यहाँ पर दिल्ली पर किसका शासन हो जाएगा? मराठाओं का हो जाएगा। आप लोग यही सोच रहे हैं, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। जैसा आप सोचते हैं वैसा होता कहाँ है। आपने भी सोचा था कि भैया हमारे अच्छे दिन आ जाएँगे कौटिल्य एकेडमी में इस एडमिशन लेने के बाद, लेकिन मेरे ख्याल से तो शायद नहीं आए, ठीक है। और आप भी अपना मूल्यांकन कर बैठे होंगे, तभी आप मेरे साथ यहाँ पर जुड़े हुए हैं और शाम को ठंड के टाइम पे, ठीक है, यहाँ पर रजाई में बैठ के आप मुझे सुन रहे होंगे, है ना, है ना। कुछ लोग शायद बाहर होंगे, नेटवर्क की कमी ऐसा कह सकते हैं। तो खैर ठीक है, इन चीज़ों पर हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो मुगल्स जो हैं वो डाउन हो रहे हैं, मराठा उसको भरने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगला किंग कौन होगा, अगला एम्पायर का रूलर कौन होगा? मराठा होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर मराठाओं को एक फटका लगेगा 1761 में, 1761, और ये है डेट 14 जनवरी 1761।
That is the basically date. इस दिन एक बैटल होगा, इस बैटल का नाम है बैटल ऑफ पानीपत, जो इतिहास का रुख बदल देगा। और ऐसी ही कुछ घटना कुछ दिनों पहले हुई और इसने इतिहास के रुख को बदल दिया। देखते हैं, ठीक है, समझते हैं ये बैटल ऑफ पानीपत क्या है। तो ये ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर मुगलों के बाद मराठा नहीं आएँगे, that is decided by this date and this is remarkable date is called the 14 January 1761। 14 January 1761 battle of Panipat, ठीक है, MPPSC प्रीलिम्स में पूछा गया डायरेक्ट क्वेश्चंस, सी ऑप्शन था, 2014 के पेपर में पूछा गया था। तो I hope मेरी बात अभी तक समझ में आ गई। अब आपको ये समझना है कि ऐसा क्या हुआ है 14 जनवरी 1761 में, तो वो हम डिस्कस करने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो भाई आपके सामने एक मैप आ चुका है, ठीक है, और ये मैप और बेहतर तरीके से सम-, समझने के लिए क्लियरिफाई होगा कि अब आप देख लीजिए कि आपको यहाँ मुगल दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल मुगल जो हैं वो कहीं ना कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। मतलब मुगलों के बाद या मुगलों का जो एम्पायर है वो ना केवल यहाँ पर मराठाओं के द्वारा कैप्चर किया जाएगा, दूसरा हम देखेंगे एम्पायर जो है वो उसमें स्टेट्स फ्री हो जाएँगे, राज्य जो होंगे वो फ्री होते जाएँगे। और फ्री कौन से हो रहे हैं, जैसे देखिए अवध हो रहा है। यहाँ आप इस मैप में ये कह सकते हैं पिछले वाले मैप का और एक्सटेंडेड वर्जन है। ये अवध फ्री स्टेट हो जाएगा, ठीक है, अवध दिखाई दे रहा है जिसकी कैपिटल आपको लखनऊ दिखाई दे रही है। यहाँ पर आपको बंगाल फ्री हो जाएगा, बंगाल ये वाला पार्ट है, ये भी आपका फ्री हो जाएगा, ये मुगलों से चला जाएगा। मर-, इस वाले पार्ट को कैप्चर कर लिया जाएगा किसके द्वारा, मराठाओं के द्वारा। और ये मराठाओं का एम्पायर आप देख रहे हैं ये लगभग लगभग यहाँ से हो जाएगा। यहाँ राजपूत फ्री हो जाएँगे, बराबर है। यहाँ पर आप देखेंगे इधर वाले पार्ट में आपको सिख देखने को मिलेंगे, ये है सिखों का एरिया, और सिख में ही हमें देखने को मिलेंगे रंजीत सिंह, बराबर है। रंजीत साहब आएँगे और रंजीत सिंह जो है सिखों को यूनाइटेड करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ कुछ निज़ाम, ये है आपका हैदराबाद का शासक जिसको हम निज़ाम कहेंगे, और ये निज़ाम साहब जो हैं वो एक तरीके से बिन पैंदी के लोटे होंगे। बिन पैंदी का लोटे का मतलब ये है कि ये कभी जो है मुगलों की तरफ चले जाएँगे, कभी जो है अंग्रेजों की तरफ चले जाएँगे, कभी मराठाओं की तरफ चले जाएँगे। तो इनको हम बेसिकली कह सकते हैं, अ, राजनीति का मौसम वैज्ञानिक, जहाँ हवा चली वहाँ पर ये चले जाते हैं, ठीक है भाई, है ना। अभी आप देखेंगे नीचे आपको मैसूर दिखाई दे रहा है और मैसूर में आपको देखने को मिलेंगे the Tipu and the basically Hyder Ali. Hyder Ali and Tipu, ये दो, अ, लोग आएँगे। हैदर अली के बेटे होते हैं टीपू सुल्तान, और ये अपना एम्पायर का एक्सपेंशन यहाँ पर करने वाले हैं इस जगह पर, बराबर है। नीचे है आपको ट्रेवनकोर दिखाई दे रहा है, बिल्कुल नीचे नीचे, और ये पर्टिकुलर भाग जो है इसको कहा जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक मतलब कर्नाटक, ठीक है। हालाँकि आप देखेंगे आज की डेट में कर्नाटक आपको यहाँ नहीं दिखाई देगा, तो आज के वर्तमान के कर्नाटक से ये डिफरेंट रहेगा, पहली बात समझ में आई। और कर्नाटक में ही आपको दो पावर के बीच में लड़ाई देखने को मिलेगी, एक तो होंगे फ्रेंच और दूसरे होंगे ब्रिटिश, नाम तो सुना ही होगा। ऑलराइट, ठीक है, तो अभी तक की कहानी क्लियर है भाई सभी लोगों को? थोड़ा सा मुस्कुरा दें, बता दें, कुछ कमेंट वमेंट करते तो पता चलता रहेगा क्या सो रहे हैं या बिल्कुल खो गए हैं। तो keep engagings. Okay Vanshika, I am getting your, बाकी लोग भी भाई बताते जाएं, हाँ ठीक है, क्वेश्चंस पूछते रहें, कम, आ, बात करते रहें, समझते रहें, तो सारी चीज़ें क्लियरिफाई होती जाएंगी। That's all, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। आपका एंगेजमेंट बहुत,
सर ये पानीपत का तृतीय युद्ध किन के बीच हुआ था?
अभी आता हूँ बिल्कुल, अभी ये तो बिल्कुल बताता हूँ, ये बताया नहीं है अभी, मैंने बोला ना जानने के लिए देखना होगा आगे की कहानी। अभी क्यूरियोसिटी बनी है कि नहीं आपके?
Yes yes sir.
आपको अभी सारी चीज़ें अभी नहीं बताई हैं, तो क्यूरियोसिटी बनी रहनी चाहिए। अब यहाँ पर हमने अभी केवल मैपिंग से ये समझने की कोशिश की है कि कौन-कौन से डायनेस्टीज कहाँ-कहाँ क्या-क्या कर रही हैं। अब देखते हैं आगे की कहानी, और आगे की कहानी को समझेंगे कुछ और इस तरीके से। अभी देख लो और बेहतर एक मैप और आ रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर मुगल, इसके बाद देखिए ये अवध के नवाब हैं। आने वाले समय में ये मराठा भी कई यूनियन में डिवाइड हो जाएंगे, कई आपके सॉरी स्टेट्स में डिवाइड हो जाएंगे। तो ये देखिए मराठाओं का एम्पायर आप देखिए ये है, लेकिन ये मराठाओं का एम्पायर भी अब मराठाओं का नहीं रहेगा और मराठा भी वापस में डिवाइड हो जाएंगे। ये देखिए यहां पर है, यहां पेशवा रहेंगे, पुणे, आ, ये मोटे तौर पर सॉरी ये पेशवा एक्चुअली यहाँ नीचे रहेगा पुणे के पास में, ये बड़ौदा हो जाएगा। यहाँ आपके होलकर देखने, आ, सिंधिया देखने को मिलेंगे, यहाँ होलकर मिलेंगे, यहाँ पर आपके भोसले देखने को मिलेंगे। तो मराठा यूनियन भी आगे आपको डिवाइड होती हुई दिखाई देगी। ये है कर्नाटक के नवाब जो मैंने अभी अभी आपको बताया, मैसूर की सल्तनत ये होगी, बंगाल का नवाब का क्षेत्र ये होगा, और ये है हैदराबाद का निजाम, राजपूत हैं ही, और ये है सिख। अब देखो एक चीज और ध्यान रखना, ये सिख के बगल में लिखा हुआ है मिसल, मिसल का मतलब होता है समूह, इसको भी मैं आपको आगे बताऊंगा। और ये है दुरानी एम्पायर, ये है दुरानी एम्पायर, ये ध्यान रखिएगा, यहीं से आएंगे हमारे अहमद शाह अब्दाली, और यही अहमद शाह अब्दाली आने वाले समय में आपको मिलेंगे पानीपत के युद्ध में। तो आपको थोड़ी सी महक पता चल गई होगी कि क्या मैं बात करने वाला हूं, बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर अहमद शाह अब्दाली को याद रखिएगा, क्योंकि अहमद शाह अब्दाली पार्टिसिपेट करेंगे बैटल ऑफ पानीपत पे। अब कहानी आगे बढ़ती है और आगे बढ़ती है, तो अब हम देखते हैं तो यहाँ पर तीन कैरेक्टर आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो मुगल, और मुगल की बस खाली हो जा रही है, मुगल का एम्पायर खत्म होता जा रहा है, तो मैं यहाँ एरो बना दूं, ठीक है। तो ये है हमारे अकबर साहब, ठीक है, और ये मुगलों का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं यहाँ पर। दूसरा है हमारे ब्रिटिश। एक्चुअली में ये बैटल ऑफ पानीपत जो लड़ा जाएगा, अब हम देख लेते हैं, और ये पानीपत लड़ा जाएगा किसके बीच में, मराठा और अहमद शाह अब्दाली। मैं इसको इस तरीके से लिखता हूं, अहमद शाह अब्दाली। और ये अहमद शाह अब्दाली क्या करेंगे? मराठाओं को हरा देंगे। अब मराठाओं को हरा देंगे तो ये तो क्लियर हो चुका है कि मुगलों की, मुगलों का एम्पायर डाउन हो रहा है, मराठा वहां पर आ नहीं पाएंगे। तो क्या अहमद शाह अब्दाली आएगा? अहमद शाह अब्दाली अपना युद्ध जीतने के बाद अपने घर चला जाएगा। अभी बता दिया था मैंने उसका घर कहाँ है। और इस पानीपत के युद्ध का एक्चुअल में फायदा मिलता है ब्रिटिश। समझ में आया कि नहीं आया? इसलिए अंग्रेज जो है इसका बेनिफिट लेंगे और मुगलों का डाउनफॉल होगा और मराठा यहाँ पर आ नहीं पाएंगे। तो this is the story, this is the introductions, this is the initial story of the Modern History. और ये हैं हमारे समोसे के तीन पार्ट, मुगल, ब्रिटिश और मराठा। तो हमारी जो कहानी जो शुरू होती है वो यही तीनों से शुरू होगी, क्योंकि ये डाउनफॉल की ओर जा रहे हैं, ये अप की ओर जा रहे हैं, लेकिन फ़ायदा किसको मिलेगा? बेनिफिट मिलेगा एग्जैक्टली ब्रिटिश। स्वागत नहीं करोगे। तो ये कहानी इस तरीके से तीन लोगों पर चलेगी और तीन लोगों को हम यहाँ पर एक फ्लो चार्ट में समझने वाले हैं। This is the Modern History. अब देखिए, that means मैंने आपको अभी अभी बताया 18वीं शताब्दी 1707 में औरंगजेब की कहानी शुरू, मतलब औरंगजेब की कहानी खत्म होगी और एक कहानी खत्म होगी तो एक कहानी शुरू होगी। The name is called Modern History. अब Modern History में मोटे तौर पर यहाँ हमें पोस्ट मुगल्स देखने को मिलेंगे, मतलब नाकारा बताया था अभी बिल्कुल एग्जैक्टली, ठीक है। नाकारा मतलब राहुल गांधी। तो ये हैं उत्तरवर्ती मुगल शासक, हिंदी में कहा जाएगा उत्तरवर्ती मुगल शासक। ओके, ठीक है। अब जब मुगल शासक यहाँ इनकी डेथ हो जाएगी, नाकारा आएंगे और नाकारा आएंगे तो केंद्र में नेतृत्व तो कौन करेगा? वैक्यूम बनेगा। वैक्यूम का मतलब है लो प्रेशर, लो प्रेशर का मतलब है कम दबाव का क्षेत्र, या सीट खाली हो गई। और जब सीट खाली हो गई तो सीट को भरने की कोशिश कौन करेगा? इस सीट को खाली होने के पीछे कारण है यहां पर भारत पर होने वाले आक्रमण। ध्यान दीजिएगा, देखो दिल्ली में मुगल हैं और मुगल हैं नाकारा, नाकारा है तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, ठीक है। नाकारा है और ये अपने एम्पायर को संभाल नहीं पाएंगे, संभाल नहीं पाएंगे तो आप पर कौन आएगा? आक्रमण कर देगा, कोई भी आक्रमण कर देगा। और यहां पर यही केंद्र बिंदु बन रहा है, आक्रमण क्यों होंगे और आक्रमण होंगे, सबसे पहला कारण तो है मुगल दरबार में कॉन्स्पिरेसी होंगी, षड्यंत्र होंगे, कौन बनेगा अगला राजा, लड़ाई झगड़ा होगा, ये सब चीजें देखेंगे। दूसरा हम देखेंगे 1732 में मराठा अटैक कर रहे हैं। अभी मैंने आपको बताया कि दिल्ली को, दिल्ली के पास आने की कोशिश कर रहे हैं मराठा। भाई जब कहते हैं ना कद्दू कटेगा तो कोई ना कोई ठीक है उसे खाने आएगा या बराबर भाग में बटेगा या आपका केंद्र पे पावर कमजोर होगी तो यही होगा। और सत्रह सौ उनचालीस में एक व्यक्ति और आता है जिसका नाम है नादिर शाह। नादिर शाह का अटैक इतना खतरनाक होगा कि मुगलों की हालत ख़राब हो जाएगी और ये मुगल्स की हालत ये लिमिटेड हो जाती है। और यहीं से आते हैं नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली। ये ध्यान दीजिएगा, सत्रह सौ उनचालीस में आते हैं नादिर शाह और उसके बाद आएँगे अहमद शाह अब्दाली। अहमद शाह अब्दाली कब आएँगे? 1761 में। 1739 में कौन आएँगे? नादिर शाह। बराबर है। तो ये मुगलों की हालत ख़राब हो जाएगी, मुगल इतने लिमिटेड हो जाएँगे और इन सब के पीछे कारण है ये कमज़ोर राजाओं का होना, कमज़ोर रूलर्स का होना, अटैक होना, अटैक्स ये हमने देखे। इस तरीके से इस यहाँ पर हम देखेंगे केंद्र बिंदु बनेगा। अब इस जगह को कौन भरने की कोशिश करेगा, इसे कौन भरेगा और इसे भरने का काम करेगा हमारा मराठा। और मराठा इसे भरने की कोशिश करेंगे क्योंकि इसके पास हैं अच्छे लीडर और अच्छे लीडर हैं शिवाजी। शिवाजी के बाद आएँगे हमारे पेशवा साहब, लेकिन ये दिल्ली पर जो है शासन नहीं कर पाएँगे। तो हमारे ये ग्रेट डीलर्स सॉरी ग्रेट आपके लीडर्स आएँगे, the name is Shivaji. Shivaji के बाद बाजीराव फर्स्ट और उसके बाद हैं हमारे नाना साहब पेशवा। लेकिन ये पेशवा साहब जो हैं एक गम में निपट जाएँगे और ये गम मिलेगा इनको 1761 में बैटल ऑफ पानीपत। 1761 में ये बैटल ऑफ पानीपत होगा मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में, और अहमद शाह अब्दाली इस युद्ध को जीत जाएगा, दैट मीन्स ठीक है विनर होगा, और मराठा की शक्ति डाउनफॉल की ओर चली जाएगी और ये भाई साहब छह महीने के गम में निपट जाएँगे और मतलब ये कह सकते हैं कि इनकी भी डेथ हो जाएगी पानीपत के युद्ध के बाद। अब मराठा खत्म हो जाएँगे और सत्रह सौ इकसठ का बैटल होगा, डिफीट ऑफ मराठा, और इसके बाद ठीक है ये हैं हमारे अहमद शाह अब्दाली, बराबर है। तो ये सारी की सारी चीज़ें, तो ये बैटल हो रहा है मोटे तौर पर मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में, ये है आपका बैटल ऑफ पानीपत। तो आपको मेरे आपको आंसर मिल गया होगा, ठीक है। यहाँ पर मराठा का नेतृत्व करते हैं मोटे तौर पर नाना साहेब, ठीक है, लेकिन हम डिटेल में जाएँगे तो इसके सदाशिवराव भाऊ आएँगे, बट हम उसको बाद में चर्चा करेंगे। और ये है अहमद शाह अब्दाली, इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ, मराठा हार गए, अहमद शाह अब्दाली जीत गए, और मराठाओं के जीतने के हारने के बाद ये तो निश्चित हो गया कि दिल्ली पर अब कौन बैठेगा, मतलब मराठा तो नहीं बैठेंगे। दिल्ली का दिल्ली का दिल्ली की सत्ता पर कौन बैठेगा, मराठा नहीं बैठेंगे तो अब कौन बैठेगा, और इसका फायदा मिलेगा ब्रिटिशर्स को। स्वागत नहीं करोगे, दैट इज द पर्सन, ठीक है, जो वास्तव में युद्ध नहीं लड़ रहा है, लेकिन युद्ध ना लड़ते हुए भी सबसे ज्यादा बेनिफिट इसी व्यक्ति को मिलेगा। तो कहते हैं ना जिसकी किस्मत, कहते हैं ना कि जो व्यक्ति प्रयास करता है तो कायनात भी उसका मदद करती है। और यहाँ पर जो है ब्रिटिशर्स की मदद कौन कर रहा है, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली कर रहा है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, बट व्हाटएवर, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी चीज़ें देखने को मिलती हैं। आपको नहीं मालूम है, ठीक है, क्या सिचुएशंस चल रही हैं आपके बीच में, आपको भी पता है, लेकिन आज की डेट में आप देखिए कि मैं आपको यहाँ से ऑनलाइन सपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है, बराबर है, ठीक है, हम हम नहीं मिल पा रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें धीरे धीरे कन्वर्ट हो जाएंगी। तो मोटे तौर पर ठीक है, देखिए पूरा सिस्टम जो है, ठीक है, वो आपके शायद फेवर में आ जाएगा, लेकिन आपकी तरफ से सपोर्ट होना चाहिए, आपकी तरफ से वो चीज़ें होंगी तभी एग्जीक्यूट हो पाएंगी, अदरवाइज ठीक है वी कैन नॉट से, ठीक है, हम इस चीज़ के बारे में नहीं हो पाएगा। तो कायनात आपका सपोर्ट कर सकती है यदि आप वाकई में करना चाहते हैं, ठीक है, मेरे रूप में या किसी और के रूप में शायद, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं भाई, और ये कहानी है इस तरीके से। ये कहानी है तीन लोगों की, और वो तीन लोगों के सेंटर में कौन है? The name is called Mughal, Britishers और मराठा। एक लाइन में देखें, मराठा डाउन की ओर जा रहे हैं, मराठा अप की ओर जा रहे हैं, और एक्चुअल फायदा किसको मिल रहा है? दैट इज ब्रिटिशर्स। इसीलिए तो मैंने कहा स्वागत नहीं करोगे। अभी तक की कहानी क्लियर है, अभी तक की सिचुएशंस क्लियर है। इस मैप को और देख लीजिए, और ये है अंग्रेजों का वो क्षेत्र जिसे हम कहेंगे बॉम्बे प्रेसिडेंसी। आने वाले समय में वो बॉम्बे बनाएंगे, यहाँ पर वो बंगाल प्रेसिडेंसी बनाएंगे, ये पर्टिकुलर एरिया, और इसके बाद नीचे होगा मद्रास। इस तरीके से ये भारत को अपने एरिया में डिवाइड करने की कोशिश करेगी। This is the map of 1937, ये 1937 का मैप है जब भारत आज़ाद होने वाला था कुछ समय पहला, जिसे आज की डेट में हम यहाँ पर कहते हैं सीपी, सेंट्रल प्रोविंस। जैसे आज की डेट में हम, ठीक है, ये है सेंट्रल इंडिया, और इसी को मिलाकर बनता है आने वाले समय में हमारा मध्य प्रदेश। ये लगभग लगभग ऐसा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि ये वाला पार्ट जो है वो बाहर चला गया है, ये बाहर चला गया मतलब ये छत्तीसगढ़ चला गया, और ये महाराष्ट्र में आ गया आज की डेट में। तो ये है हमारा मध्य प्रदेश, जहां से हम बात कर रहे हैं, जहां से हम सुन रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से ये, ये मैप मतलब ये अंग्रेज करने वाले हैं। तो इस चैप्टर की एक बेसिक फाउंडेशन बन चुकी है। आई होप मेरी बात समझ में आ चुकी होगी आप लोगों को। क्या आपको मेरी स्क्रीन, अब मेरी स्क्रीन बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही होगी, तो अभी तक की कहानी क्लियर है या सुनो, ठीक है,
Yes sir.
Okay very good, ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज आपको पता चल गई है कि हम क्या करने वाले हैं, मतलब Modern History में हमारा क्या चलेगा। अब सबसे पहले अब हम ये देखते हैं, ये समझते हैं। एक मिनट मैं अपना एक स्लाइड ओपन कर लूं। तो देखिए भाई, सबसे पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि कहानी कहाँ से शुरू होगी। तो सबसे पहले हमारी कहानी शुरू होगी मराठाओं से। तो मराठाओं को हम थोड़ा सा देख लेते हैं किस तरीके से सिचुएशंस बन रही है, क्या हो रहा है, वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो मेरी स्क्रीन अभी आपको नजर नहीं आ रही होगी बिल्कुल, अभी मैं आपको स्क्रीन शेयर करने वाला हूँ। शेयर माय स्क्रीन, ठीक है, राइट नाउ, ठीक है, दिस इज विंडो, ओके। तो सबसे पहले कहानी हमारी यहीं से शुरू होती है, मराठाओं का उदय। जैसे आज हमारा उदय हुआ है वैसे ही आज मराठाओं का उदय हुआ है, ठीक है, ऐसा आप समझ लीजिए। This is the rise of the Marathas, ठीक है। और मराठास जो हैं वो आ रहे हैं, और मराठा कैसे आ रहे हैं, क्या आ रहा है, इसके पीछे के कुछ रीजन तो होंगे, आज हम ऑनलाइन पे आ रहे हैं या हम ऑनलाइन पर डिस्कशंस कर रहे हैं, उसके भी कुछ कारण हैं, ये आप सबको पता है, लेकिन हम उस कारणों पर डिस्कशन नहीं करेंगे। क्या हमने कभी किसी के बारे में बात की? नहीं, हमें केवल अपनी एग्जाम या हमारी प्रिपरेशंस को लेकर काम करना है। तो जय मरा जय मराठा, जय महाराष्ट्र, ठीक है, और जय civil services, ठीक है। और यहाँ पर हम देखने वाले हैं the Marathas and the leaders, ठीक है, मराठा और उनके लीडर्स के बारे में। And he was nothing but the name is called the great Shivaji, ठीक है। और ग्रेट शिवाजी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और भी वीर योद्धा हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम rise of Maratha के बैकग्राउंड को समझ लेते हैं। एक पृष्ठभूमि अभी तक हमने देखी, Modern History की पृष्ठभूमि देखी, और Modern History की पृष्ठभूमि में आपको तीन लोग मिलते हैं और वो तीन समोसे की तीन कोने हैं, एक तो मराठा है, एक मुगल है और एक है हमारे ब्रिटिशर्स। तो नाम याद रखिएगा तीनों, और इन तीनों को लेकर हम चलेंगे। ध्यान देना, जब मुगलों की बात होगी तो शायद मराठाओं की बात होगी, और मुगलों की बात होगी तो शायद ब्रिटिशर्स की भी बात होगी। तो इस तरीके से तीनों चीजें एक साथ लेकर चलना होगा। I hope यहां तक की कहानी आपको क्लियर होगी और इस कहानी को हम आगे बढ़ाने वाले हैं। अब देखिए, मराठा शक्ति जो है वो एम्पायर जो है वो धीरे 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 डेवलप हो रहा है, ठीक है। That is not एक व्यक्ति के हाथ पर नहीं है, ठीक है। यहां पर क्या होता है कि किसी व्यक्ति विशेष या समूह का कार्य नहीं है, और धीरे धीरे यहां पर ये चीजें आपको देखने को मिलती हैं, बराबर है। मेन हम इसके कारणों पर सीधे सीधे जाएंगे, लेकिन हम एक स्टेटमेंट है आशर्वेद अर्शीवादी लाल साहब हैं उनके बारे में, उन्होंने कहा, ठीक है, this was a new natural results of the preparations of the 200 years. ये क्या है, एक स्वाभाविक परिणाम है 200 वर्षों का, जो सामाजिक और धार्मिक आंदोलनों के प्रयत्नों से प्राप्त होता है। देखिए क्या है, ठीक है, इसके पीछे कारण क्या है, इसके पीछे एक reason है, एक लंबा चौड़ा, ठीक है, उसके पीछे राइज है, ठीक है, एक उसके पीछे कारण है रिलीजियस मूवमेंट का। देखिए क्या होता है, मैं आपको पीछे थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूं। जैसे देखिए जैन और बौद्ध धर्म आपने थोड़े बहुत देखे हैं, समझे हैं, और इनके आने के पीछे इनका एक कोई रिलीजियस कारण था, धार्मिक। वैसे ही सेम मिडाइवल में, मध्यकाल में धार्मिक आंदोलन होते हैं। धार्मिक आंदोलन मतलब, और इस धार्मिक आंदोलन में जो है वो बात आती है हिंदू धर्म को सुधारने की और इस्लाम को सुधारने की। हिंदू धर्म में कई बुराइयां आ जाती हैं, इस्लाम में भी कई बुराइयां आ जाती हैं, और ये धार्मिक आंदोलन मेजरली होते हैं हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म की यूनिटी के लिए, एकता के लिए, कहते हैं ना। और इसी में आते हैं, जैसे हम मोटे तौर पर देख लीजिए, जैसे हम देखेंगे कबीर की बात करेंगे, कबीर की चर्चा आती है, कबीर कहते हैं जाति न पूछो साधु से पूछ लीजिए ज्ञान। ये सब चीजें आपको डेवलप होती हुई दिखाई दे रही हैं, और इन्हीं में से, इन्हीं धार्मिक आंदोलन से एक व्यक्ति रिलेटेड है, नाम है रामदास।
रामदास एक धार्मिक गुरु हैं और वो अपने उपदेश देते हैं और वो उपदेश देते हैं और उन उपदेश का प्रभाव पड़ेगा किस पर? The name is called Shivaji. ऐसा समझ लीजिए कि शिवाजी को सुबह दोपहर शाम पिलाया जाता है मराठा मराठा मराठा। मराठा मतलब वो जो मराठी बोलता है, ठीक है। और हमें सबको क्या करना है? एकत्रित एकत्रित करना है, इकट्ठा करना है और हमें बाहरी लोगों को भगाना है। बाहरी लोग मतलब विदेशी लोग, और विदेशी लोग कौन है? That is Mughal. मुगलों को बाहर करना है। तो इनको एक घुट्टी पिलाई जाती है सुबह दोपहर शाम, ठीक है, शिवाजी साहब को। और शिवाजी साहब जो हैं वो घुट्टी पीते हैं अपने गुरु से जिनका नाम है रामदास, ठीक है। और इस तरीके से हम देखते हैं जो सामाजिक और धार्मिक आंदोलनों के प्रयत्नों से प्राप्त हुआ है। तो ये एक दिन में होगा क्या पॉसिबल? नहीं होगा, ठीक है, 200 इयर्स, ठीक है। और ये है social and religious movements by rising the hidden power of the people and infuse new life and the hope, जो उनमें एक नई जोश जगा देता है। और वो नया जोश है मराठा, मराठा एम्पायर, या कह सकते हैं मेरा साम्राज्य या स्वराज। शिवाजी इसे कहेंगे स्वराज। स्वराज मतलब क्या होता है? अपना राज्य। अपना राज्य मतलब किसका? मराठियों का। कौन सा? जो मराठी बोलते हैं। इसमें कौन शामिल नहीं होंगे? फॉरेनर्स या विदेशी, मतलब मुगल्स नहीं होंगे। तो ऐसा उनको पिलाया जा रहा है सुबह जब से जब से वो बड़े हो रहे हैं, और इसी आधार पर वो काम करेंगे। तो विदेशियों को हटाकर अपने राज्य की स्थापना करने की घुट्टी शिवाजी को पिलाई जाती है उनके गुरु रामदास। और ये रामदास का कंसेप्ट निकल कर आता है धार्मिक आंदोलन, और ये धार्मिक आंदोलन हुए थे मिडाइवल एज में। मैंने एक बार यहाँ से यहाँ तक की कहानी बता दी और एक बार यहाँ से यहाँ तक की कहानी। I hope ये पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे आप लोगों को। और सीधे सीधे पहुँचते हैं मेंस के पॉइंट पर कि मराठाओं के उदय के कारण क्या थे। ये तो इनका एक स्टेटमेंट था। सबसे पहला कारण है महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति। अब देखिए, महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति को समझने के लिए थोड़ा सा एक मैप बना लेते हैं। और आपने इंडियन geography बड़ी ही डिटेल में पढ़ी है, ऐसा मुझे पता है, ठीक है। और इसी से मैं आपसे पूछ लेता हूँ, ठीक है, क्या पढ़ा है तो थोड़ा देख लेते हैं। इंडियन geography आपने पढ़ा होगा और फिजिकल geography के समय पर आपने यहाँ पर देखा होगा कि इंडिया में बहुत सारा टेरन है। टेरन का मतलब है मोटे तौर पर अप एंड डाउन है, ठीक है। और आप ये बताइए कि इस पर्टिकुलर सेक्शंस में ये महाराष्ट्र है और महाराष्ट्र के बाद नीचे यहाँ गोवा लगा हुआ है, लगभग लगभग यहाँ पर, यहाँ पर कौन सी माउंटेन है थोड़ा सा आप बताएँगे? इस पर्टिकुलर रीजन में आपको कौन सा माउंटेन देखने को मिलेगा बताइए साहब। किसी ने कमेंट किया है क्या? नो। बताएँ साहब, बताएँ, जब तक मैं भी पानी पी लेता हूं।
सर सह्याद्री।
इसका मतलब आप लोगों ने इंडियन geography वाकई अच्छी पढ़ी है, वेरी गुड, ठीक है। This is the area of the Sahyadri hills, ठीक है। और सह्याद्री हिल्स जो हैं, अब हिल्स की बात की है, माउंटेन्स है, तो सह्याद्री हिल्स क्या होंगे, कुछ इस तरीके से होंगे, लाइक दिस, बराबर है, कुछ इस तरीके से होंगे। और महाराष्ट्र की ज्योग्राफिकल लोकेशंस जो है वो मराठाओं के फेवर में जा रही है। कैसे जा रही है, देखिए मराठा क्या करते हैं, Maratha are very much expert in this kind of the mountains. वो इन माउंटेन क्षेत्र में रहने के लिए, या कह सकते हैं उस क्षेत्र में रहते हैं, उसके आदी हैं। आदी का मतलब है that means, ठीक है, उनको कोई दिक्कत नहीं है माउंटेन्स के एरिया में छुपकर वार करने में, या इस, इस माउंटेन्स की ऊपर नीचे के अप एंड डाउन को वो जानते हैं। जैसे उत्तराखंड के लोग, उत्तराखंड के लोग बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं, और मध्य प्रदेश के लोग एक नंबर के नाकारा होते हैं। बुरा मत मानिएगा, लेकिन सत्य बात है, ठीक है। यहाँ ज्योग्राफिकल फैक्ट्स लग रहे हैं। यू उत्तराखंड का व्यक्ति जो होगा उसे एक दूध का पैकेट ले जाने के, लाने ले जाने के लिए पाँच किलोमीटर ऊपर चढ़ेगा और पाँच किलोमीटर वो नीचे जाएगा। एमपी का व्यक्ति बिल्कुल नाकारा होता है वो, क्योंकि वो फ्लैट टेरेन में रहता है, ठीक है। लेकिन महाराष्ट्र के लोग, मतलब शिवाजी या मराठा कम्युनिटी लोग जो हैं, माउंटेन्स के रेंज में रहने के आदी हैं और इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशंस उनके फेवर में जा रही है, ठीक है। और वो फेवर में जाएँगे तो वहाँ की गतिविधियों, वहाँ के टेरेन, वहाँ की अप एंड डाउन से वो बहुत अच्छे फैमिलियर हैं। तो ये ज्योग्राफिकल लोकेशंस की वजह से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मतलब वो व्यक्ति वहाँ की लोकेशंस के बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से जानता है, ज्योग्राफिकल लोकेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सारी चीज़ें क्लियर है, और इसी चीज़ का वो उपयोग करेगा वॉर टेक्निक्स में। वॉर टेक्निक्स कैसी होंगी अभी हम देखेंगे। गोरिल्ला वॉर, गोरिल्ला वॉर मतलब क्या होता है, छुपकर वॉर करना। दैट मीन्स, ठीक है, छुपकर वॉर करना। अब ये क्या है, देखिए इसको समझने के लिए आप देखेंगे गोरिल्ला वॉर टेक्निक्स को आप सभी लोग जानते होंगे, होली, बिल्कुल ठीक है, होली आपने खेली भी होगी। और होली में क्या होता है, आप लोग हैं वो गुब्बारे में क्या करते थे, रंग भर लेते हैं, और गुब्बारे में रंग भरने के बाद ठीक है छुप कर किसी व्यक्ति को आप उस पर हमला कर देते हैं, और आप क्या कहते हैं बाद में, हैप्पी होली, करेक्ट है, है ना। तो हैप्पी होली के टाइम पर आप गुब्बारे में रंग भरकर किसी पर हमला करते हैं, यही है आपका गोरिल्ला वॉर टेक्निक्स। क्योंकि जब व्यक्ति पर कलर पहुँचता है तो वो देखता है कि भैया कौन था, और आप भाग जाते हैं। तो ऐसा ही ये लोग मराठा के, मराठा कम्युनिटीज़ के लोग ज्योग्राफिकली एरिया से काफ़ी ज़्यादा फैमिलियर होते हैं, और वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं, और यहाँ से गुजरने वाले लोग या जो आर्मी है या जो सेना है या जो व्यापारी है उनको छुप कर वो अटैक करते हैं और वहाँ से उनसे लूट करते हैं।
या कह सकते हैं कि वहाँ उनके वेपन्स लूट लेते हैं। और इस टेक्निक्स को कहा जाता है गुरिल्ला वॉर टेक्निक्स, छिप कर वार करने की नीति। That is the techniques related to the attacking to enemies by hiding, ठीक है, मतलब हिडन करके आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखेंगे हम, देखेंगे रण कुशलता और सैन्य अनुभव। देखिए हमारी जो टेक्निक्स है जो अभी अभी मैंने आपको बताया, it is a kind of the military techniques, ठीक है, मतलब हमारी जो टेक्निक्स है वो है guerrilla war. Guerrilla war techniques छिपकर वार करने की नीति है, ठीक है, और ये नीति जो है इसमें ये लोग बहुत एक्सपर्ट हैं, ध्यान दीजिएगा, they are very much expert in this kind of the things, ठीक है। अब देखिए कभी-कभी लोग जो है वो गुब्बारे में रंग तो भर लेते हैं और अटैक करने में एक्सपर्ट नहीं होते हैं, तो ये भी होता है। तो they are very much expert in this kind of the techniques, और इसका यूज करेंगे वो वॉर में, है ना, वॉर में करेंगे, अपने एम्पायर के एक्सपेंशन में करेंगे। और एम्पायर के एक्सपेंशन के लिए क्या चाहिए? पैसा, और तभी तो एक्सपेंशन हो पाएगा। ये देखिए बेसिक रूल है, पैसा होगा जेब में तो क्या कर पाएँगे आप? कुछ भी कर पाएँगे, और पैसा जेब में है तभी आपका क्या होगा, साम्राज्य बढ़ेगा। तो ये लोग जो है इस चीज के लिए वॉर में या कह सकते हैं गुरिल्ला वॉर के दौरान पैसा लूटते हैं, और लूटने के दौरान यहीं से धीरे-धीरे इनका साम्राज्य का एक्सपेंशन होता है। तो रणकुशलता भी है उनके पास, मिलिट्री एक्सपीरियंसेस भी है, और इस मिलिट्री एक्सपीरियंसेस को हम देखते हैं गुरिल्ला वॉर टेक्निक्स में। They are very much expert in this kind of the things, ठीक है, हमने ऑलरेडी देख लिया है, स्किल्ड हैं। इसके अलावा देखेंगे रिलीजियस, दैट इज अब इसलिए कह सकते हैं रेनेसा या जागरण, मोटे तौर पर अभी पीछे बैकग्राउंड में बताया, और इसमें नाम आता है रामदास का। ये ही वो व्यक्ति हैं जो इनको क्या कर रहे हैं, मराठा कम्युनिटीज को रोज यूनाइटेड कर रहे हैं, रोज वो पाठ पढ़ा रहे हैं। मोटिवेशंस बहुत जरूरी है। आप देखिए civil services की तैयारी कर रहे हैं, civil services की तैयारी में कभी अप आता है कभी डाउन आता है, आप खुद देख लीजिए, अरे यार क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो ये अप एंड डाउन्स को मेंटेन करने के लिए आपको चाहिए क्या, मोटिवेशंस चाहिए, और मोटिवेशंस के लिए आपको कोई एक मेंटोर चाहिए, बराबर है। यहाँ पर ये मेंटोर का काम कर रहे हैं, दैट मीन्स रामदास, और वो बार-बार उनको जगाते रहते हैं, बार-बार उनमें क्या करते हैं, हवा भरते रहते हैं, और बार-बार ये कहते रहते हैं कि नहीं मराठा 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 मतलब स्वराज, स्वराज मतलब अपना राज, पड़ोसी का नहीं। ये चीज है रिलीजियस अवेकिंग के दौरान, या मोटे तौर पर कह सकते हैं रिलीजियस रेनेसा, और ये काम कर रहे हैं रामदास। यही होंगे शिवाजी के रिलीजियस एडवाइजर या रिलीजियस टीचर या गुरु। इसके बाद आएगा दक्षिण के सुल्तानों की दुर्बलता। देखिए the weakness of the southern rulers. यहां पर मोटे तौर पर क्या हो रहा है, मैंने अभी आपको एक मैप बताया था, यहां पर मराठा कम्युनिटी धीरे-धीरे राइज हो रही है, है ना। इसको इस तरीके से आप समझिए भाई, यहां पर ये इतना क्यों बढ़ पाए कि ये दिल्ली तक पहुँचने वाले हैं, ये दिल्ली तक पहुँचने वाले हैं, अभी आपने देखा था। कारण ये है कि ये वाले जो एरिया है, this particular area, this particular area होंगे, ये वाला एरिया है यहाँ के वीक रूलर।
और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे बहमनी और विजयनगर। डू यू रिमेम्बर? कुछ लोगों को पता होगा बहमनी और विजयनगर के बारे में। ये बहमनी के रूलर, इनको कहा जाता है दक्कन के सुल्तान, द सुल्तान ऑफ दक्कन। और ये बहुत ही कमजोर शासक थे भाई, कोई कमजोर होगा तो उसका, उसकी जगह कोई और आ जाएगा। और यहाँ पर ये लोग रूलर्स वीक थे, इन्होंने कोई पावर यहाँ नहीं बनाई, कोई क्रिएट नहीं कर पाए। तो इसका फायदा किसको मिला? इसका फायदा मिला सीधे सीधे मराठाओं को। तो ये पॉइंट्स वहाँ से क्लियरिफाई होता है। क्या सारे पॉइंट्स क्लियर हैं भाई? सभी समझ में आ रहा है? ठीक है, आगे देखते हैं। तो ये कुछ कारण हमने हमने देख लिए हैं जिसकी वजह से मोटे तौर पर आपको देखने को मिलता है कि मराठा यूनाइटेड हो रहे हैं। अगला है यूनिटी ऑफ द लैंग्वेज. अच्छा एक बात बताइए, ठीक है, जैसे आपको कोई व्यक्ति मिल जाता है जो आपके यहाँ की लैंग्वेज बोलता है, जैसे बुंदेलखंडी बराबर है, या आप कह सकते हैं कोई आपको हिंदी वाला मिल जाए, ठीक है, या आपको कोई ऐसा मिल जाए जो गुजरात में बोलता है, गुजराती भाषा में बोलता है, तो आपको क्या होगा, ठीक है, आप गुजराती वाले भाषा से बात, व्यक्ति से बात करेंगे। यदि आप बुंदेलखंडी वाले से हैं तो आप बुंदेलखंडी भाषा में बात करेंगे, और यदि कोई हिंदी वाला होगा तो आप हिंदी में बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप यदि बुंदेलखंड से हैं तो आप गुजरात वाले को पसंद नहीं करेंगे, इसको भी पसंद नहीं करेंगे। आपका अटैचमेंट उस व्यक्ति विशेष की ओर होगा जिसकी लैंग्वेज आपसे मिलती जुलती है। और मराठाओं की भाषा कौन सी थी? That is Marathi. और मराठी भाषा बोलने वाले लोग जो हैं वो क्या करेंगे, वो एक क्षेत्र विशेष में रहेंगे और वो धीरे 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 अपने एम्पायर को बढ़ाएँगे। इट मीन्स, ठीक है, वो कहीं ना कहीं क्या है, उनको मोटिवेशंस भी मिल रहा है उनकी लैंग्वेज के बेस पर। आने वाले समय में हम देखेंगे फ्रीडम मूवमेंट्स, और वहाँ पर भारत को जोड़ती है हिंदी लैंग्वेज, हिंदी भाषा जो है वो आपको जोड़ती है। तो इस तरीके से लैंग्वेज का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तमाकाई जाला, ठीक है, मना, ठीक है, दैट मीन्स, ठीक है, हम एम्पायर जाला, ठीक है, मतलब हम कह सकते हैं अपना एम्पायर बढ़ाना है, लाइक दिस। तो ये भाषा बहुत इंपॉर्टेंट होती है और भाषा ही आपको यूनाइटेड करती है। यूनाइटेड का मतलब है संगठित, संगठित का मतलब है एकत्रित, और एकत्रित होगा तो क्या बनेगा? एम्पायर। अगला पॉइंट्स देखते हैं, द पॉलिसीज ऑफ औरंगजेब। मराठाओं के उदय के पीछे औरंगजेब की पॉलिसी भी है। औरंगजेब जो था वो हिंदू धर्म विरोधी था, ठीक है, वो कौन से धर्म को पसंद नहीं करता था? वो हिंदू धर्म को पसंद नहीं करता था। सपोर्ट किसका करता था? इस्लाम को करता था। और इस्लाम में भी ये फैनेटिज्म्स को फॉलो करते थे, मतलब कट्टर हुआ करते थे।
समझ में आया? अब ये कट्टर होंगे तो हिंदू धर्म को क्या करेंगे, खत्म करने की कोशिश करेंगे। और जबकि मराठा वाले कौन से धर्म को मानते हैं, मराठा वाले बोलते हैं जय महाराष्ट्र, ठीक है, जय भवानी, जय शिवानी, लाइक दीस, ठीक है, इस तरीके की बात करते हैं, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की बात करते हैं। और ये औरंगजेब की जस, तो ये देखो क्या होता है, आपने एक सुना होगा, ठीक है, सुना क्या आपने देखा होगा, ठीक है। आप क्या करते हैं, जब तेल गर्म हो जाता है, भाई पकौड़े तलने आते हैं, तेल गरम करते हो तो उस समय आप क्या करते हो, थोड़ा सा पानी डालकर देखते हो कि भाई ये तेल गरम हुआ है कि नहीं हुआ। और जैसे ही आप पानी डालते हो तो क्या होता है, तेल और ज्यादा हो जाता है, वैसे ही है। तो औरंगजेब की पॉलिसीज यहाँ पर क्या है, हिंदू धर्म के विरोध में है, और ये ऐसा काम करेगा तो यहाँ से क्या होगी, चिंगारी जो है वो इतनी ज्यादा हो जाएगी कि एम्पायर आपका बढ़ेगा, लाइक दिस। तो तेल में पानी डालें, ठीक है, लेकिन वो केवल चेक करने के लिए, ज्यादा डाल दिया तो आपके लिए नुकसान हो जाएगा, ठीक है साहब, ठीक है। आगे देखेंगे the qualified leadership, this is very important. आपके पास पैसा है, इकोनॉमी है, ठीक है, आपके पास, ठीक है, वॉर टेक्निक्स हैं, ठीक है, मतलब गोरिल्ला वॉर टेक्निक्स है, आपके पास आपकी geography भी है, मतलब आपकी geography भी आपको सपोर्ट कर रही है, करेक्ट है, है ना। आपके पास लैंग्वेज भी है जिसकी वजह से आप जुड़ पा रहे हैं, बराबर है। आपके पास कारण भी है, औरंगजेब की पॉलिसी जिसकी वजह से आप क्या कर पा रहे हैं, लोगों को यूनाइटेड कर पा रहे हैं भाषा के आधार पर, ठीक है, वॉर टेक्निक्स, इन सारी चीजों। लेकिन इन सब चीजों का काम खत्म हो जाता है जब तक कि आपके पास लीडर ना हो। लीडर क्या करेगा, लीडर ही आपको लीड करेगा और आगे लेकर जाएगा। आपके पास सब चीजें हैं, जैसे आप मान के चलिए, देखिए आपके पास पैसा भी है, दैट इज इकोनॉमी, ठीक है, आपके पास टेक्निक्स भी है, ठीक है, आपको लेकिन एक मेंटर तो चाहिए, और वो मेंटर कौन है, आपका लीडर। और यहां पर लीडर कौन है, द ग्रेट शिवाजी, ठीक है, the great Bajirao first, they are the very good leader. ये लीडर बहुत अच्छे हुए हैं और यही पूरे एम्पायर को एक दिशा देते हैं, एक डायरेक्शंस देते हैं। और ये डायरेक्शंस कन्वर्ट होगी किसमें, एक बड़े एम्पायर में जिसका नाम है मराठा एम्पायर। तो आई होप ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो चुके होंगे, और इन पॉइंट्स को यदि आप देखें तो इस तरीके से ये मराठा एम्पायर, ये जो पहले ऐसा था, ये लगभग लगभग मोटे तौर पर आप देखिए इतने कम क्षेत्र में था। यही है सह्याद्री वाला पार्ट देखिए, और जो आने वाले समय में ये एम्पायर कैसे कन्वर्ट हो जाएगा ये देखिए। ये 1760 का भारत है जहां मराठा किंगडम अपने एम्पायर को अपने एक लेवल पर लेकर जाना जा रहा है, और ये मुगल डायनेस्टीज यहाँ पर खत्म हो रही है और ये मराठा डायनेस्टी यहाँ अप हो रही है, और इस तरीके से ये मराठा संघ आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। अब आपको मेरी पिक्चर क्लियर हो चुकी होगी कि मैं क्या समझाने वाला हूं और क्या आपको समझना है। तो this is the Maratha empire, ठीक है, और ये मराठा एम्पायर के एक्सपेंशंस या कह सकते हैं उसको प्रदर्शित करता हुआ एक मैप है।
ठीक है साहब। और इस तरीके से हमने ये वाले सारी चीज़ों को देख लिया है। तो ये सारे अब पिक्चर्स क्लियर हो चुके होंगे, मैंने थोड़ा सा दोबारा रखा है जस्ट टू अंडरस्टैंड, ठीक है। अब आते हैं मराठा को हमें कैसे पढ़ना है, ठीक है, वो थोड़ा समझ लेते हैं। तो भाई अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है, पहले ये बताइए यहाँ तक क्यों कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम, कोई क्वेरीज? ओके ठीक है, वेरी गुड, है ना। बाकी लोग भी भाई, अ, कमेंट करते रहें या पूछते रहें, क्योंकि कमेंट इसलिए मैं कह रहा हूं ताकि आपका एंगेजमेंट बना रहे, ठीक है। दिस इज नॉट, ठीक है, ये ऑफलाइन वाला प्लेटफॉर्म नहीं है, ठीक है। ऑफलाइन वाले प्लेटफॉर्म में आपकी एंगेजमेंट अलग होती है, यहाँ आपकी एंगेजमेंट अलग होगी, ठीक है। आप थोड़ा, अ, नहीं तो क्या होगा कि एक एंगेजमेंट नहीं बना रहेगा, ठीक है, तो क्या होगा, चीज़ें चलती रहेंगी। इवन यू कैन, ठीक है, यूज़, अ, मतलब यहाँ इमोजी वगैरह का ऑप्शन है या नहीं है, ठीक है, आई डोंट नो, ठीक है, बट इस तरीके से भी आप कमेंट्स कर सकते हैं। मतलब, अ, एक, एक माहौल जो होता है ना वो आपका थोड़ा सा यहाँ अलग होता है, सिंपल सी बात है। अभी वो यूट्यूब वाला सेक्शन अभी शुरू नहीं किया हमने, ठीक है, वहाँ पर ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, ठीक है। बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं, फिर उनमें से कुछ आता अच्छा तो तुमने कमेंट किए हो, ठीक है, कहाँ गए थे भाई, कहाँ सो रहे थे, सर रजाई में थे, ठीक है, ऐसा और वैसा, ये सब चलता रहता है। तो एक थोड़ा सा फनी टाइप से माहौल बना रहता है, ठीक है, लेकिन हम मेजरली फोकस करने वाले हैं मराठा। तो देखिए भाई, अभी तक की कहानी हमने देख ली है मराठाओं के उदय के कारण। मराठाओं के उदय के कारण में हमने देखा कि हमारे लीडर हैं, the name is called Shivaji, and Shivaji was, ठीक है, दैट इज अ पर्सन, ठीक है, who was leading 1764 to 68। मतलब इसमें इन्होंने कितना दिया, अभी देखिए कितने साल हो गए, ठीक है, दैट मीन 74 से 80, बस इतने शासन किया। अभी देखते हैं कैसे समझाता हूं कैसे। तो ये थोड़ा टाइम पीरियड है, ये शासन काल है उनका, दिस इज द बेसिकली कह सकते हैं this is the ruling time period of the Shivaji. और शिवाजी के बाद यहां पर आएंगे पेशवा। देखो मोटे तौर पर history की बुक्स में जो बात की जाती है मिडाइवल एज में, वो की जाती है शिवाजी और उनके सक्सेसर के बारे में, बराबर है। और Modern History में बात की जाती है, Modern History में बात की जाती है पेशवास के बारे में। तो भाई एक तो क्या होता है, एक तरीका ये होता है कि शिवाजी पढ़ो मतलब और उनके सक्सेसर पढ़ो और मिडावल खत्म करो, और दूसरा ये होता है कि Modern History के लिए पेशवा की ओर जाना होगा। लेकिन मैं इन दोनों चीजों को एक साथ लेकर चल दूंगा और शिवाजी से शुरू करूंगा कहानी और ये 1818 तक का सफर तय करूंगा। अब आप देखिए जब हम ये सफर तय कर रहे होंगे तो हमें कौन मिलेंगे, मुगल्स भी मिलेंगे। कौन मिलेंगे हमें, हमारे अंकल मिलेंगे, the name is called Britishers. स्वागत नहीं करोगे, ठीक है, ये सब चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो मुगल भी मिलेंगे, ब्रिटिश भी मिलेंगे, और जो रास्ते में मिलेंगे उन्हें हमें क्या करना है, मेमोराइज करते हुए चलना है, क्योंकि जब हम मुगलों को पढ़ेंगे तब हम फिर चर्चा करेंगे किसकी, मराठाओं की। तो भैया ये समोसे की कहानी है भाई, चटनी लगाते रहिएगा, यदि आप चटनी नहीं लगाएंगे तो आपके लिए दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। एक बच्चा बोलता है, बोलता है सर हम तो वैसे ही समोसा खाते हैं, ठीक है, इट्स योर चॉइस, आपको याद रखना है, कैसे भी याद रखिए, इट डजेंट मैटर, ठीक है। चटनी लगाकर करिए या समोसा खाकर करिए या रजाई में बैठकर करिए, ठीक है, समझ में आया। तो मराठास की यदि हम बात करें तो मराठास को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। ये मिडाइवल का पार्ट हो गया, ये आपका मॉडर्न का पार्ट हो गया, ऐसे आप समझ सकते हैं। बट मैं आपको यहाँ से यहाँ तक का सफ़र तय कर दूँगा 1818। और देखिए ये पेशवा आपको खत समझ में आ गए, बाजीराव सेकंड आपको लास्ट देखने को मिलेंगे और बाजीराव सेकंड का बेटा होगा नाना साहेब, और वही अठारह सौ सत्तावन में क्या करेगा, झंडा लेकर सबसे आगे चलेगा। तो भैया ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये चैप्टर की लिंक्स ना केवल यहाँ से है बल्कि it is connected with the next topic as well. अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण क्या है, उसके कारण एक कारण यही मिलेगा आपको। तो ये बहुत ज़रूरी है आप उसको कनेक्ट करें और बहुत कनेक्ट करने के बाद उसको समझें। ठीक है भाई, समझ में आ रहा है। तो यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ चुकी है और फिलहाल मैं एक चार्ट बनाने वाला हूँ और इस चार्ट को आपको चार्ट जाना होगा। ऑफ कोर्स जैसा मैं आपसे कहता आया हूँ, शिवाजी के दो बेटे होंगे, the name is called Sambhaji, और संभाजी अठारह सौ सोलह सौ अस्सी से नवासी तक रूल करेंगे आफ्टर जस्ट शिवाजी। और संभाजी के बाद इनके ही ब्रदर होते हैं, मतलब शिवाजी के दूसरे बेटे होते हैं। शिवाजी के पहले सन ये हैं, शिवाजी के दूसरे सन हैं राजा राम, है ना, और राजा राम की वाइफ का नाम होता है ताराबाई। ठीक है, ताराबाई बहुत सारे तारे दिखाती हैं। अब एक बच्चा पूछता है कि सर राजा राम की वाइफ का नाम तो आपने लिख दिया है, संभाजी की वाइफ का नाम भी बताइए। अरे बेटा काम की नहीं है, ठीक है, छोड़ दो, इतना याद नहीं रहेगा। ठीक है, तो 1689 के बाद सत्ता में कौन आते हैं, राजा राम आते हैं। और राजा राम के बाद, ठीक है, इनकी जो सत्ता होती है सेवनटीन सेवनटीन हंड्रेड तक होती है। अब देखिए ये वो टाइम है जब मोटे तौर पर क्या है, यहाँ पर मुगलों में कौन है, औरंगजेब। औरंगजेब कब मरेगा, ठीक है, 1707 में। भाई मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ मरेगा कब, ठीक है, एक्चुअली इसकी डेथ कब होगी, तो बुरा मत मानना, ठीक है। चलिए तो इसके बाद आएँगे ताराबाई, इसके बाद आएँगे ताराबाई रूल करती हैं और ताराबाई का बेटा होता है जिसका नाम है शिवाजी सेकंड। ये कब तक करेंगे, 1707 से 1707। देखिए बहुत सारी घटनाएँ यहाँ से जुड़ी हुई हैं और ये वही टाइम है जब हमारा औरंगजेब मरेगा। अरे फिर से मर गया, ठीक है। संभाजी जो है उसके बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर आएगा पावर में साहूजी, और साहूजी जो हैं वो संभाजी के सन होते हैं, और सन मतलब वो दैट मीन्स ठीक है कह सकते हैं उनके बेटे होते हैं, और साहूजी यहाँ पर आएँगे। तो देखिए शिवाजी जो हैं, ठीक है, इस तरीके से होते हैं, करेक्ट है। अब ये देखना यहाँ पर ऐसे समझ लीजिए कि मराठा किंगडम्स के दौरान ये है किंग, किंग मतलब राजा, राजा मतलब ठीक है हमारा, और ये हैं उनके मंत्री।
मंत्री मतलब मिनिस्टर्स। अभी देख लीजिए आज की डेट में हमारा राजा कौन है? आज की डेट में हमारा राजा है president of India, article number 52। याद है? नहीं याद होगा, अभी आपकी polity आपने नहीं पढ़ी है, ठीक है, लेकिन आर्टिकल 52 याद रख लीजिए। देखिए धीरे धीरे मैंने आपको दो तीन चीजें जोड़ दी हैं और आपको याद हो गया होगा। मैंने आपकी कहानी शुरू की थी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ये नोट डाउन हो जाना चाहिए डायरी में, और ये नोट डाउन जब हो चुका है तो आपको वो याद हो जाना चाहिए और मैं कभी भी आपसे पूछ लूंगा। इसका मतलब समझ रहे हो, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर एक व्यवस्था भी है पोल करने की, है ना, that means ये ये ऑप्शंस भी है, और जब आप इस चीज को देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें क्लेरिफाई होती जाएंगी। ओके, ठीक है। अब देखिए यहां पर आप देखेंगे साहू जी आएंगे 1749 तक आएंगे और ये हमारे किंग के तौर पर काम करेंगे। अब इसके बाद कहानी शुरू होगी मोटे तौर पर, ठीक है। यहां पर ये वाले जो लोग हैं वो नॉर्थ में रूल करेंगे और ये राजा राम वाली डायनेस्टीज के लोग करेंगे साउथ में। मतलब मराठा किंगडम्स खुद आपस में लड़ने लगेंगे और ये होगा नॉर्थ, ये होगा साउथ, बराबर है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो ये भी आपको समझने में आपको देखने को मिलेगा। मतलब एक ही एम्पायर में दो ब्रांचेस बन रही हैं, ठीक है, समझ में आया कि नहीं आया? और इस तरीके से आप समझ सकते हैं ये क्या है। अब देखिए शिवाजी वाला पार्ट यहाँ खत्म हो जाता है और शिवाजी के बाद ये पार्ट कंप्लीट करते हैं और पेशवाज आते हैं और पेशवा का टाइम आता है 1713 से 18 के बीच में, और इसमें आएंगे बालाजी विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ के बाद आएंगे बाजीराव फर्स्ट, ठीक है, ये हमारे रणवीर सिंह, ठीक है, उसके बाद बालाजी बाजीराव, यहाँ पर बालाजी का बालाजी उठाना और बाजीराव का फर्स्ट उठाना, दोनों को मिला देना, तीसरा बन गया। इसके बाद माधवराव, माधवराव के बाद नारायण राव, दोनों को जोड़ देना, माधवराव नारायण राव, ठीक है, और इसके बाद आएंगे बाजीराव सेकंड। इस तरीके से ये पेशवा का दौर चलेगा। ये है आपके एक इंट्रोडक्शन की कहानी मराठाओं की। तो आपको आज समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अभी आप की स्क्रीन जो है वो मैं अभी ख़त्म करने वाला हूँ, ठीक है, that means ठीक है स्टॉप करने वाला हूँ, स्टॉप शेयरिंग। ये आज मैंने इंट्रोडक्शन देखिया, कल हम कहानी शुरू करेंगे शिवाजी, शिवाजी का इंट्रोडक्शंस और बाकी सारी चीज़ों पर, ठीक है। तो I hope अभी तक की कहानी क्लियर हुई होगी। मैं इसका पीडीएफ जो है, जो है इसमें शेयर कर दूंगा, ये एप्लीकेशंस में ही, और एप्लीकेशन में जब शेयर कर दूंगा तो फिर आपको क्लियरिफाई हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा कि यदि आप क्लास अटेंड नहीं करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन आपकी तरफ से यदि सहयोग नहीं मिलेगा तो मैं सारी चीज़ों को क्या बंद कर दूंगा, मैं आपको पहले ही बोल दे रहा हूँ, ठीक है। I will not waste, ठीक है। आपका कोऑपरेशन बहुत ज़रूरी है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। Your सपोर्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, आपका सपोर्ट जो है बहुत ज़रूरी है, और यदि सपोर्ट नहीं मिलेगा तो वो चीज़ें डाउन की ओर चली जाएँगी। बराबर है, एम्पायर को बनाना है, बिगाड़ना नहीं है। यही हमें सिखाता है कौन? यही सिखाता है हमें इतिहास। तो यही है इतिहास की कहानी। आई होप आपने एंजॉय किया होगा। अब आप बताइए, कोई क्वेश्चंस, कोई क्वेरी, कोई समस्या तो आप अनम्यूट करके आप पूछ सकते हैं मेरे से। क्या आपको आवाज़ क्लियर समझ में आ रही है? कोई दिक्कत हो तो फिर बताइए, फिर धीरे धीरे समस्या का समाधान करेंगे, दैट्स ऑल.
कोई दिक्कत नहीं सर आज।
कोई दिक्कत नहीं आई, ठीक है, कल से बेहतर है, सब चीज़ें समझ में आ रही हैं।
Yes sir.
बाकी लोग कहाँ चले गए? पांच लोग हैं, बाकी चले गए कहीं इधर उधर। चलो ठीक है, कोई एरर रही होगी, है ना, मैं ऐसा कंसीडर कर लेता हूँ और फिर ये मैं आपको भेज दूंगा, ये इसमें आपको चैट में। ओके, वंशिका का मैसेज आया, नो सर, ठीक है, ओके, ठीक है, तो कोई दिक्कत।